नमस्कार, मैं हूं रविंदर राव, आप देख रहा है SHG ONLINE YouTube channel. दोस्तों, हम बात कर रहा है CLF या मॉडल CLF के बारे में, कई सारे विषय के बारे में चर्चा हो रहा है। इस वीडियो में हम बात करेंगे CLF की, यानी कि Cluster Level Federation या संकुल स्तरीय संगठन की कार्यकारिणी बैठक किसे होता है, ठीक है। तो ये तरीका के बारे में बात करेंगे। इसमें हम एजेंडा के बारे में नहीं बात करेंगे, क्योंकि एजेंडा के बारे में अलग से वीडियो बनाया गया है, उसमें आप उसको एजेंडा बिंदु के बारे में आप समझ सकते हैं। इसमें प्रोसेस के बारे में हम बात करेंगे, CLF का कार्यकारिणी बैठक कैसे होना चाहिए, ठीक है। तो या बैठक को समुदाय बैठक को समुदाय आधारित संगठनों के लिए दिल के रूप में जाना जाता है। आप सब लोग जानते हैं सामुदायिक संस्था क्या है, SHG, village organisation, cluster level federation, block level federation, जिला लेवल फेडरेशन और ऊपर भी बना सकते हैं डिमांड ड्रिवन। लेकिन इन समुदाय के द्वारा जो बनाया गया संस्थाओं को सामुदायिक संस्था बोला जाता है, यानी कि कम्युनिटी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन। ये CBO यानी कि सामुदायिक संस्थाओं में बैठक जो प्रक्रिया होता है उसको सामुदायिक संस्थाओं की दिल जैसा माना जाता है। यही यहाँ पे बताया। आप जानते हैं दिल को कितना इंपॉर्टेंस है। अगर इंसान की बदन में दिल अगर काम नहीं करेगा तो इंसान मर जाएगा, जिंदा नहीं रहेगा। अगर आपकी सामुदायिक संस्था यानी कि SHG, VO, CLF जो भी हो, उसका बैठक अगर प्रॉपरली नहीं हो रहा है, इसका मतलब वो मरा हुआ ऑर्गेनाइजेशन है। चेक कर लीजिएगा आपका CBOs में कितने प्रतिशत CBOs में पंचसूत्र यानी कि the first सूत्र ऑफ द पंचसूत्र यानी कि बैठक सही तरीका से हो रहा है, वो सारे SHG, VO, CLF जिंदा है। जितने SHG में अगर बैठक बंद हो गया वो मरा हुआ SHG है। इसीलिए इस महत्वता को उन लोगों को बता दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर लीजिएगा और तुरंत उसको फिर से चलाने के लिए कोशिश करिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे दिल के रूप में जाना जाता है। और CLF EC की बैठक महीने में दो बार होनी चाहिए। ये CLF की EC बैठक जो कार्यकारिणी समिति का बैठक महीने में दो बार होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे मुद्दे के ऊपर हम काम कर रहा है। Social inclusion, social mobilisation, institution building, financial inclusion, gender, food, nutrition, health, water, sanitation, hygiene, marketing, livelihoods, farm, non farm और PRI CBO convergence, इसी तरह की अलग अलग विषय के ऊपर हमारा आजीविका मिशन हमारा CBO को काम करने के लिए मार्गदर्शन दे रहा है। दोस्तों, अगर इतने सारे मुद्दों के ऊपर एक ही बैठक में महीने में बात करना है तो आप जानते हैं हमारा दीदी पहुंचते पहुंचते हमारा 11 बज जाएगा और निकलने के लिए जल्दबाजी में अपना अपना गांव पहुंचने के लिए दूर किनारे से आते हैं लोग, वो लोग अपना अपना गांव पहुंचने में मुश्किल होता है, इसीलिए वो चार बजे निकल जाता है। बीच में एक घंटा खाना वाने के लिए चले जाते हैं। आपको बहुत कम समय मिलता है चर्चा करने के लिए। और एक संकर स्तरीय संगठन में आप जानते हैं कम से कम 25-30 ग्राम संगठन रहता है, तो उनको उन, उनका बात सुनने का और उनका उनका बात वो पेश करने का, रखने का मौका बहुत कम मिलता है। इसीलिए जो भी लोग बहुत बोलने की लायक हो वो अपना बात रखते हैं, अपना हिसाब से निर्णय कर लेते हैं, चले जाते हैं। इसीलिए हमारा इंस्टीट्यूशन में थोड़ा सा भागीदारी का कमी दिखता है, अपनापन कम होता है। इसीलिए इस दृष्टिकोण से एनआरएलएम भी आपको बता रहा है, महीने में एक बार करना ज़रूरी है इसी का बैठक, लेकिन दो बार करना एक अच्छा आदत है। इसी दृष्टिकोण से आपको बता रहा है, हर CLF की कार्यकारिणी बैठक पंद्रह दिन में एक होना चाहिए, यानी कि हर महीने दो कार्यकारिणी बैठक होनी चाहिए। और इसी का संख्या क्या है, मतलब कार्यकारिणी समिति की बैठक में कितने लोग आना चाहिए। आपकी जो एसओपी जो एनआरएलएम ने दिया गया था, Ajeevika mission standard operating procedures governance के बारे में जो दिया गया था, उसमें स्पष्ट रूप से बताया गया, यदि वीओ की संख्या कोई भी CLF में वीओ की संख्या 15 से अधिक है तो प्रत्येक वीओ से केवल एक प्रतिनिधि को ईसी की बैठक में भाग लेने के लिए बताना चाहिए। समझ रहे बात को? अगर आपका CLF में वीओ की संख्या 15 और 15 के ऊपर है तो हर एक वीओ से सिर्फ अध्यक्ष या कोई प्रतिनिधि, यानी कि बहुत सारे जगह यही बताया गया है कि अध्यक्ष को ही भेजना है। अगर आप अपना राज्य में अगर कोई दूसरा रिप्रेजेंटेटिव को भेजने के लिए अगर आप तय किए तो उसमें कोई मतभेद नहीं है, आप कर लीजिए, लेकिन एक वीवो से एक प्रतिनिधि ही आना चाहिए यदि 15 से ज़्यादा वीवो आपकी CLF में है। क्यों ये बताया गया? अगर दो दो लोगों को, तीन तीन लोगों को अगर बुलाएंगे तो बहुत भीड़ हो जाएगा और भीड़ इकट्ठा होगा, बैठने का दिक्कत होगा, बात करने का दिक्कत होगा, निर्णय लेना बहुत दिक्कत होगा, इसीलिए ये बताया गया। ठीक है, अगर 15 से कम है, आप 10 और 15 के बीच में व्यूअर्स है, आप दो दो प्रतिनिधि की बुला सकते हैं। ठीक है, और 10 से भी कम होता होने की संभावना नहीं है, अगर होता है कहीं आप तीन तीन लोगों को बुला सकते हैं, अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष को। अगर दो को बुलाना है तो अध्यक्ष, सचिव या अध्यक्ष, कोषाध्यक्ष, किसी को भी दो दो लोगों को बुलाना है, लेकिन अध्यक्ष के साथ कोई अन्य व्यक्ति को भेजना चाहिए। ठीक है, ये है संख्या। और CLF बैठक से पहले ही बैठक की तारीख, समय, स्थान तय करना चाहिए।
ये नियमावली के बारे में, नियम के बारे में आपको फिर से याद दिलाना चाहता हूँ। हर एक संकुल स्तरीय संगठन में, वीवो में, हमारे SHG में बिल्कुल कुछ नियम का जरूरत पड़ता है। जो तीन चार तार चार तरह की नियम रहता है यहाँ पे आप देखा जाए तो आपको मैनेजमेंट नाम्स रहता है, बैठक नाम्स रहता है, और वित्तीय नाम नियम रहता है, और आपको सामाजिक नियम, सामाजिक नियम, वित्तीय नियम और जो आपका बैठक नियम और आपका प्रबंधन नियम करके चार तरह की नियम आपको SHG में, वीवो में, CLF में रहना चाहिए। उनमें से एक है बैठक नियम। वो बैठक का नियम अभी पीछे पिछले वीडियो में बताया गया है, वो देख लीजिएगा। हर CLF बैठक का नियम रखना चाहिए। वो नियम की हिसाब से इसी बैठक की तारीख पहले ही तय करना चाहिए, समय मतलब कितने बजे से कितने बजे होता है ये भी पहले तय करके रखना चाहिए, स्थान मतलब ये बैठक कहाँ होता है ये भी तय करके रखना चाहिए, ठीक है। हाँ, और CLF EC बैठक के लिए CLF कर्मचारी आवश्यक व्यवस्था, आवश्यक व्यवस्था व्यवस्था को तैयार करके रखना चाहिए। मतलब कल अगर इसी का कार्यकारिणी सम, समिति का बैठक है तो कुछ चीज़ें ज़रूर वो लोग वहाँ पे इंश्योर करना पड़ता है। ऐसा नहीं कि वो लोग आएंगे, बैठेंगे, बात करेंगे, चले जाएंगे। इतना सिंपल तरीके से बैठक को नहीं देखना चाहिए। एक पद्धति में बैठक होना है तो कुछ तैयारी भी करना पड़ता है। वो तैयारी करने का जिम्मेदारी जो है CLF की स्टाफ है, मतलब यानी कि मैनेजर हो या कि वहाँ की जो भी अकाउंटेंट हो, ऑफिस असिस्टेंट हो, वो लोग देखना है। वो क्या होता है व्यवस्था में, क्या-क्या व्यवस्था होना चाहिए। मतलब अगर बैठक के समय में अपना एजेंडा लिखने के लिए उनके, उनके लिए एक बोर्ड का जरूरत पड़ता है। बैठने की व्यवस्था मतलब वो लोग बैठने के लिए जगह सही से जगह होना चाहिए। अगर 20 वीवो 25 वीवो अगर है तो वो लोग बैठना है ना, तो वो बैठने के लिए भी जगह रखना चाहिए। दरी वरी वो लोग आ, मतलब वहाँ पे अरेंज करना चाहिए। और पीने का पानी, मतलब पीने का पानी भी आ, रखना चाहिए। शौचालय, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। इतने सारे दीदी लोगों को हम वहाँ पे बुला रहा है, अगर वहाँ पे व्यवस्था, शौचालय का व्यवस्था, टॉयलेट की व्यवस्था कहीं जगह अगर नहीं है तो दिक्कत हो जाएगा। इसीलिए शौचालय है या नहीं, अगर है तो वो साफ़ सुथरा है या नहीं, वो भी देखना चाहिए। और जो नाश्ता, जो भी हम दोपहर में वहाँ पे नाश्ता देने के लिए तय किए या खाना देने के लिए तय किए, जो आपका मर्जी है, लेकिन कुछ तो देना चाहिए, क्योंकि दिन भर बैठक चलता है तो खाना देना ही अच्छा है। वो सिंपल खाना, सादा खाना जो भी है वो उसका भी व्यवस्था सही से करना चाहिए। तो ये है बैठक के लिए कुछ सीटिंग और वहाँ की जो तैयार करने का जो प्रोसेस है वो करके रखना चाहिए। और सभी ईसी सदस्यों को ईसी बैठक के लिए निम्नलिखित चीज़ें अपने साथ लानी चाहिए।
इसी बैठक में, कार्यकारिणी समिति बैठक में अगर दीदी एक ग्राम संगठन की प्रतिनिधि बन के जा रहा है संकुल में, तो वो कुछ ना कुछ चीज जरूर लेके जाना है। वो चीज को ध्यान में रख लीजिएगा, दीदी लोगों को पहले ही बता ही दीजिएगा। सौ प्रतिशत हर कार्यकारिणी समिति का जो सदस्य है वो अपने साथ इन चीजों को बैठक में लेके आना चाहिए, ये आदत डालना चाहिए, ये आपका जिम्मेदारी है। तो क्या है वो? वो है जिस वीवो से वो लोग आते हैं वो वीवो का एमपीआर यानी कि मासिक प्रतिवेदन या मंथली प्रोग्रेस रिपोर्ट बोलते हैं, वो भरा हुआ एमपीआर लेके आना चाहिए। खाली कागज को फाड़ के बस उसमें कुछ लिख के नहीं रहता है, खाली नाम के वास्ते लेके आते हैं, नहीं तो आधा फिलअप करके आधा छोड़ देते हैं। वैसा नहीं है, पूरा फुल प्लेज्ड यानी कि पूरा पूरा भर के रहता है वो वाला मासिक प्रतिवेदन एक लेके आना चाहिए। और पास पुस्तक हर CLF के द्वारा हर वीवो को एक पास पुस्तक दिया जाता है जिसमें उसका बचत हो, उसका वापसी हो, जो भी चीज़ें हो वो लिखने के लिए कुछ पन्ना रखता है। वो वीवो के लिए एक दिया जाता है संकुल के द्वारा। वो आते वक्त वो पास पुस्तक को साथ में लेकर आना चाहिए वीवो का अध्यक्ष जी। और ऋण किस्त ब्याज बचत आदि, अगर वो CLF में वीवो के द्वारा CLF में बचत होता है तो बचत राशि तय किया गया बचत राशि, और वो CLF के द्वारा वीवो को जो ऋण मिला है, जो किस्त के हिसाब से ब्याज और जो मूलधन, वो अगर कुछ और भी कुछ पैसा देने वाला पैसा है तो वो सारे पैसे को चेक के रूप में, चेक के रूप में लिखवा के <coughs> वो चेक लेके आना चाहिए। अगर पैसा इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफर करे किया है तो उसका सबूत लेके आना चाहिए, ठीक है। और ये क्या क्या हुआ, एक है एमपीआर हो गया, एक है डीसीबी। डीसीबी आप जानते हैं ग्राम संगठन की जो अपने निधि से, अपना निधि से मतलब यानी कि ओन कार्पस से और सीएएफ राशि से, और दूसरा हमारा आजकल जो फंड मिल रहे हैं कहीं कहीं लाइवलीहुड फंड के पैसा नाम से मिल रहा है, और कहीं कहीं हमारा वी वल्नरेबिलिटी रिडक्शन फंड का भी पैसा वीवो में है। पैसा की जो स्रोत कहीं से भी हो सकता है, लेकिन वीवो के द्वारा जो भी पैसा दिया गया ऐसे जिसको, उसके लिए जो वापसी का एक रजिस्टर रहता है, वाप, वापसी का जो प्रणाली, जो डिमांड कलेक्शन बैलेंस, यानी कि हर महीना कितना किस्त आना चाहिए, कितना ब्याज आना चाहिए, कुल कितना राशि एक एक एस से आना चाहिए वीवो में, ऐसा करके रहता है। वो डीसीबी रजिस्टर बोला जाता है। उसमें दो पन्ना रहता है, डुप्लीकेट इन डुप्लीकेट वो बनाया जाता है, ठीक है। तो उसमें से एक पन्ना जो डुप्लीकेट वाला फाड़ के वो साथ में लेके आना चाहिए। यानी कि क्या हो गया, एमपीआर लेके आना, डीसीबी लेके आना, पास पुस्तक लेके आना, और ऋण राशि या किस्त राशि, बचत राशि आदि वो साथ में जरूर हर एक वीवो का प्रतिनिधि का CLF की कार्यकारिणी बैठक में लेके आने वाले चीज है। और जो नेक्स्ट जो पॉइंट है, ईसी सदस्यों को यू आकार में बैठना चाहिए। यू आकार हम आपको दिखा देंगे, ये है यू आकार, अंग्रेजी में यू है ना, यू आकार में लोग बैठना चाहिए। और वो भी सदस्य को ईसी के सामने बैठना चाहिए। ये है ईसी, ये हो गया वो भी, मतलब उन लोगों का सामने बैठना चाहिए। मतलब बैठने की भी एक तरीका है, ऐसा नहीं है जैसा हम हमारा मन पसंद बैठेंगे, आगे पीछे बैठेंगे, मतलब कोई बीच में बैठेंगे, कोई कोने में बैठेंगे, कोई कुर्सी पे बैठेंगे, कोई नीचे बैठेंगे, ये नहीं चलेगा। हमारा जो ऑर्गेनाइजेशन है, सामुदायिक संस्था, कुछ नियम के हिसाब से चलना चाहिए। वो नियम ऐसा बताया गया है आजीविका मिशन, आपको यू आकार में बैठना चाहिए, यू आकार में ईसी लोग बैठना चाहिए, यू आकार के एकदम सामने अपोजिट डायरेक्शन में वो वो भी लोग बैठना चाहिए। आपको हम दिखा देंगे उसका नक्शा। ये है जो हमारा ईसी बैठक की नक्शा, देख लीजिएगा। ये लोग है, ये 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 लोग जो है ईसी का लोग है। ये हर एक ग्राम संगठन से जो लोग आए हैं, ये यू आकार में ऐसा बैठना चाहिए इधर। और इनके सामने जिस वीवो से वो लोग आए हैं, वो वीवो का नाम आप यहाँ पे एक छोटा सा नेम प्लेट तैयार करके, नेम प्लेट तैयार करके आदर्शा वीवो ऐसा लिख के ये दीदी के सामने आप एक नेम प्लेट रखना चाहिए। कोई अन्य व्यक्ति देखे तो उसको पता चलेगा ये कौन सा वीवो से आए हैं, ये दीदी कौन सा वीवो से आए हैं। जब बात करते हैं तो वो वीवो का नाम पुकारते हुए बात करते हैं। मतलब ये एक अच्छा आदत है जो जैसे आप कहीं देखते हैं ना, मैनेजिंग डायरेक्टर करके सामने रहता है, मतलब कोई नौकरी करता है तो उसका सामने एक नेम प्लेट रहता है। वैसा हमारा ईसी की ईसी ऐसा युवकार में बैठना चाहिए। वो अगर कोई एक वीवो से दो दो प्रतिनिधि आएंगे तो वो साथ में बैठना चाहिए, एक प्रतिनिधि इधर एक प्रतिनिधि इधर नहीं बैठना चाहिए। दो प्रतिनिधि एक वीवो से आए तो अगल बगल में बैठना चाहिए, उनके सामने वीवो का नेम बोर्ड रहना चाहिए। अगर एक ही आए तो उनका सामने नेम बोर्ड रहना चाहिए। मतलब युवाकार में बैठना, उसके सामने नेम बोर्ड रहना, ये जरूरी है। और ये है हमारा ऑफिस बेरर्स जो आपको बताया गया है, हमारा ऑफिस बेरर्स है ये। अध्यक्ष जी इधर बैठना चाहिए और अध्यक्ष जी का जो बाएं तरफ जो है ये है प्रेसिडेंट, हमारा अध्यक्ष जी है, और अध्यक्ष जी का बाएं तरफ जो है वाइस प्रेसिडेंट है। ये वाइस प्रेसिडेंट की बाएं तरफ जो है तो ट्रेजरर है, और इधर है प्रेसिडेंट जी की दाएं तरफ जो है सेक्रेटरी जी है, हमारा सचिव जी है, और जो उसकी बाएं तरफ जो है जॉइंट सेक्रेटरी है। ये सिटिंग पैटर्न है, देख लीजिएगा। इधर ये वाइस प्रेसिडेंट के बगल में जो हमारा ट्रेजरर कोषाध्यक्ष बैठते हैं, ये कोषाध्यक्ष की सामने और ना ईसी की लाइन में नहीं है, ना वो भी की लाइन में नहीं है। थोड़ा सा आगे होके हमारा जो Cluster Level Federation की दीदी जो है, जो अकाउंटेंट हो, मैनेजर हो, जो भी लेखा जोखा देखते हैं, वो दीदी सारा पुस्तक साथ में लेके यहाँ पे बैठना चाहिए। ये एकदम कोषाध्यक्ष के सामने बैठना चाहिए। क्यों इधर नहीं बैठना, ये ईसी नहीं है। क्यों इधर नहीं, ये लाइन में नहीं बैठना, ये वो भी नहीं है ना, ये भी नहीं, ईसी नहीं है ना, वो भी नहीं है, इसीलिए ये कोने में बैठना। फिर इधर ही क्यों बैठना, इधर क्यों नहीं बैठना? पूरा हमारा पैसे का जो लेन देन का व्यवहार है कोषाध्यक्ष देखता है, उसको ये जिम्मेदारी दिया गया है। इसीलिए जो भी, अ, चेक हो, जो भी पैसा यहाँ पे होता है, ये पैसे को टच नहीं करता है। जो ईसी मेंबर है वो जाके पैसा कोषाध्यक्ष को देता है, जो भी चेक है इसको देता है, जो भी ट्रांसफर का सबूत है वो इधर देता है। अगर इधर देता है तो वो तुरंत बोलते हैं आप रिसीट कट करके इनको दे दो, तो रिसीट यहाँ पे कट करके इनको देते हैं। अगर ये इधर बैठ गया, ये इधर बैठ गया तो ये बोलेगा 1500, ये लिखेगा 15,000, तो गड़बड़ हो जाएगा। तो इसीलिए ऐसा बिठाना चाहिए। और अध्यक्ष जी की पूरा सभी काम में जो राइट हैंड जैसा काम करता है सचिव, इसीलिए राइट साइड पे सचिव रहना चाहिए। और जब भी अध्यक्ष अनुपस्थिति होता है उसका जगह वो, वो उपाध्यक्ष करना चाहिए, ताकि वो हमेशा इसको ऑब्जर्व करना चाहिए और सहायता करना चाहिए। इसीलिए लेफ्ट साइड पे उपाध्यक्ष को बिठाएंगे और सचिव को लेफ्ट साइड में उपसचिव को इसीलिए बिठाएंगे ताकि सचिव को जो भी जरूरत पड़ता है तो सह सचिव उसको हमेशा, आ, सहायता करना चाहिए। और जब सचिव नहीं है तो सचिव का काम ये करना चाहिए। तो इसीलिए ये एक, एक साइंटिफिक रीजन है, एक, एक सोच समझ के ये बनावट बनाया गया है। कृपया आप सब लोग इसको फॉलो करना चाहिए। मैं मानता हूं आप सब लोगों को समझ में आया है इस रूपरेखा का क्या जरूरत है। आप देख लीजिएगा, ये है आपको बोर्ड, यहाँ पे आप एजेंडा लिखना चाहिए। ये एजेंडा में सब अपना ईसी मेंबर एजेंडा पॉइंट को आप देख सकते हैं, देख लीजिए। और ये इधर देख लीजिए, कुछ लोग आपको दिख रहा है, ये हमारा स्टाफ है, ये हमारा, आ, स्टाफ है। अगर कोई गेस्ट आए वो लोग भी इधर बैठना चाहिए। कभी भी कोई गेस्ट आएंगे, कोई स्टाफ आएंगे तो ना ईसी में नहीं बैठना चाहिए, ना वो भी में नहीं बैठना चाहिए। अगर ये लोग कुछ बात करना, कुछ पूछेंगे तो ये यहीं खड़ी हो, खड़े होके इन लोगों को बताना चाहिए। कोई गेस्ट आएंगे तो इधर बिठाएंगे, जब उनको पाए-, समय मिलेगा तब वो लोग इधर आके खड़े होके बात करेंगे, फिर अपना जगह जाके अपना स्थान ग्रहण करना चाहिए। ये सिस्टमेटिक तरीका से बैठक ऐसा होना चाहिए। स्टाफ कभी भी इसमें नहीं रहना, इसमें नहीं रहना, इसका पीछे भी नहीं बैठना, इधर बैठना चाहिए आमने सामने, ये इसी की पीछे। ये है बैठने का जो, आ, प्रतिरूप है इसी CLF EC का।
और CLF बी के को इसी के बाएं कोने पे बैठना चाहिए, मैं आपको बताया गया है। और CLF स्टाफ और प्रोजेक्ट स्टाफ को इसी सदस्यों को पीछे बैठना चाहिए, मैंने आपको दिखाया है। और संदर्शक भी इसी की पीछे की ओर बैठना चाहिए, ताकि मैं पिछले वाले बैठक में, पिछले वाले स्लाइड में मैं आपको दिखाया है, ये संदर्शक, ये है स्टाफ, जो भी हो इधर बैठना चाहिए। और जो है हाँ सदस्यों की द्वारा एजेंडा बिंदुओं का बैठक हो गया, मतलब बैठने का आ, स्थिति आपको बताया गया। बैठने के बाद सदस्यों की द्वारा एजेंडा बिंदुओं का अंतिम रूप दिया जाना चाहिए। यानी कि एजेंडा जो भी हमने बताया गया वो एक मॉडल एजेंडा है। वो एजेंडा मतलब लेकिन सभी दीदी लोगों वो लोगों से एजेंडा निकालना चाहिए। वो एजेंडा जब इसी सदस्यों से बात करते करते एजेंडा को लिखना चाहिए। कौन लिखना चाहिए देख लीजिएगा। एजेंडा बिंदुओं को अंतिम रूप देने के बाद प्रत्येक बिंदु पर, हाँ सॉरी, एजेंडा बिंदु इसी के किसी एक सदस्य द्वारा लिखे लिखे जाना चाहिए। हर बैठक में एक एक ईसी मेंबर, जो पढ़े लिखे ईसी मेंबर को कलम देना चाहिए, बोर्ड में लिखने के लिए बोलना चाहिए। वो दीदी को भी एक अच्छा भावना पैदा होगा, ये मेरा ऑर्गेनाइजेशन है। यानी कि हर बार हमारा वो भी मेंबर लिखने का कोई ज़रूरत नहीं है, दूसरों को मौका देना चाहिए। हर बैठक में कोई ना कोई ईसी मेंबर बोर्ड के सामने खड़े होके वो सारे सदस्यों से बातचीत करते हुए एजेंडा मुद्दा को फाइनल करते हुए एजेंडा लिखना चाहिए। एक अच्छा आदर्श सिचुएशन है, ऐसा करना चाहिए, ठीक है। और एजेंडा बिंदुओं को अंतिम रूप देने के बाद प्रत्येक बिंदु पर चर्चा का समय आवंटित किया जाना चाहिए। यानी कि हम लिखते हैं तो बहुत सारे मुद्दा होता है, आ, हमारा जो प्रार्थना शुरू होता है, परिचय होता है, अटेंडेंस होता है, पिछले बैठक का समीक्षा होता है और वीवो का जो कार्य प्रगति का समीक्षा होता है, ग्रेडिंग होता है, ऐसा बहुत सारे बिंदु लिखते हैं। लेकिन लिखते लिखते क्या होता है तो आधा बिंदु के ऊपर हम चर्चा करते हैं, आधा बिंदु वैसे छोड़ देते हैं और साइन करके नीचे चले जाते हैं, तो वो गलत है। इसीलिए आपको बताया गया दो बैठक करना है। एक बैठक में कुछ ही चीज़ों के बारे में, यानी कि वित्तीय विषय के संबंधित विषयों के बारे में बैठक वन में बात करना, गैर वित्तीय विषय के बारे में बैठक टू में बात करना। वो विषय भी हर पहला वाला विषय को पाँच मिनट, दूसरा वाला विषय को दस मिनट, तीसरा वाला विषय को जो भी विषय के हिसाब से कितना मिनट है, पूरा हमारे पास ग्यारह बजे शुरू करेंगे तो एक बजे को लंच होगा, मतलब दो घंटा मिल गया, और एक से दो बजे खाना है, और दो से तीन, तीन से चार, मतलब दो घंटा, इधर दो घंटा उधर दो घंटा, कुल हमारे पास समय है चार घंटा। हम कितना विषय को बात करना है, दस विषय को बात करना है। इस दस विषय में चार घंटा मतलब कितना है, आ, तो कुल मिला के आ, 240 मिनट होगा। ये 240 मिनट जो होता है चार घंटे का, इसको हम आवंटित करना चाहिए कौन सा मुद्दे को कितना समय, वो समय वो एजेंडा बिंदु के हिसाब से 10 मिनट 15 मिनट ऐसा ये ये वाला पहले ही करेंगे तो हर विषय को हम संपूर्ण रूप से चर्चा करेंगे और आ, हम हमारा हर मुद्दे के ऊपर चर्चा होगा, निर्णय भी होगा। ये है। और है अध्यक्ष को समय सीमा बनाए रखनी चाहिए और एजेंडा को अनुसार सुविधा प्रदान करना चाहिए। मैंने अभी बताया था कि जब हम समय आवंटित करते हैं तो उसको पालन कर रहे नहीं कर रहे देखने वाले कौन है, हमारा जो अध्यक्ष जी है। उस बैठक का जो भी अध्यक्षता करते हैं वो अध्यक्ष का जिम्मेदारी क्या होता है, हर विषय को ऊपर चर्चा होने जैसा देखना चाहिए, उस विषय के लिए कितना समय सीमा हम रखे हैं उसको पालन करने जैसा लोगों को मार्गदर्शन देते हुए सारे विषय के ऊपर चर्चा होने जैसा देखभाल करने का जिम्मेदारी जो सभा की अध्यक्ष है आ, आ, उनके ऊपर है। और सभी एजेंडा बिंदु के लिए निर्णय लिया जाना चाहिए। मतलब कितने एजेंडा बिंदु हमने लिखे हैं सारे के बारे में चर्चा किया है, लेकिन हर एक बिंदु के ऊपर चर्चा करना है और वो चर्चा लिखना और चर्चा के साथ साथ उस बिंदु के ऊपर सभा का समिति का निर्णय क्या है वो निर्णय भी लिखना चाहिए। कोई ऐसा छोड़ना नहीं है कि चर्चा किया है निर्णय नहीं लिया है, उससे कोई मतलब नहीं है चर्चा करने से, वो समय बर्बाद हो जाएगा। इसीलिए हर विषय के ऊपर चर्चा और निर्णय भी लिखना जरूरी है, निर्णय लेना भी जरूरी है। अध्यक्ष सभी ईसी सदस्यों को अधिकतम भागीदारी सुनिश्चित करे। अध्यक्ष जी का जिम्मेदारी क्या होता है कि जो कुछ लोग बात करते हैं वो लोग हमेशा बात करते रहते, कुछ लोग पीछे बात ही नहीं करते हैं, अपने आप में बात करते हैं, वो लोग कभी अपना योगदान देता नहीं है, लेकिन सब लोग वहाँ पे समान है। ये समझते हुए अध्यक्ष जी का जिम्मेदारी ये होता है सबकी भागीदारी उसमें सुनिश्चित करना चाहिए, सब दीदी लोगों से बात करवाना चाहिए, उन लोगों को मोटिवेट करना चाहिए ताकि सब लोग अपना अपना बात रखना, उनको धीरे धीरे सब लोग बात करने के लायक बन जाते हैं और सबका भागीदारी से डिसीजन करना अच्छा रहता है। इसीलिए उसका जिम्मेदारी भी उनका है अध्यक्ष जी का। अगर कोई सदस्य बीच में बैठ के बैठक छोड़ना चाहते हैं तो उसे ईसी का अनुमति लेना चाहिए। तो ये बैठक की नियम के हिसाब से इस नियम को यहाँ पे पालन करना चाहिए। नियम में बहुत महत्वपूर्ण नियम मैं आपको फिर से यहाँ पे लिख के बता रहा हूँ, जो अपना हिसाब से कभी भी आ सकते हैं कभी भी जा सकते हैं, ये वाला नहीं है। ये ये एक सिस्टमेटिक मीटिंग है, यहाँ पे नियम के हिसाब से होता है। अगर बैठक से अगर लेट आए तो उसके ऊपर जुर्माना होगा। अगर वो जब जाना है तो भी, अगर आपको इमरजेंसी है फिर भी आप कभी भी जाना है तो सभा की अनुमति, समिति की अनुमति, सबकी अनुमति लेके सबको बता के, कारण बता के अगर वो अनुमति दिए तब वो बीच में जा सकते हैं, अपना मनमाने नहीं जा सकते। और स्टाफ को भी मैं यही बताना चाहता हूँ, कोई भी आपका बीपीएम हो, कोई भी स्टाफ हो, वहाँ की जो भी क्लस्टर कोऑर्डिनेटर हो, आप किसी को जाने का या आने का अनुमति देने का हकदार नहीं है।
यहाँ पे जो पूरा ईसी है, ईसी हकदार बनती है। ईसी को बता के ही जाना है। अगर वो नहीं आना चाहते हैं तो भी वो भी ऑफिस बेरर को बताना चाहिए, नहीं स्टाफ को नहीं बताना चाहिए। भले स्टाफ को बताएं कोई गलत नहीं है, लेकिन बिना वो भी को बोले खाली स्टाफ को बोलने से गलत है। वो भी को बोल दिया फिर स्टाफ को भी समाचार दिया, वो अच्छा है। जाने के लिए भी खाली स्टाफ को बताया, ऑफिस बेरर को या ईसी को नहीं बताया, वो गलत है। ईसी को बताओ और वो भी को बताओ, अगर स्टाफ को भी बताया तो अच्छा है, अगर नहीं बताया तो भी चलेगा, लेकिन इनका अनुमति जरूरी है आने का या जाने का कोई भी चीज़ में। और बैठक बंद करने से पहले बैठक के दौरान लिए गए सभी निर्णयों को पढ़कर सुनाना चाहिए। मतलब सुबह से शाम तक चार बजे तक जितने भी बातें मुद्दा उठाया, उस मुद्दा को एजेंडे में रखे हैं, चर्चा किए हैं, निर्णय भी लिए हैं, लेकिन अंत में जल्दबाजी में ऑटो चला जा रहा है, गाड़ी चले जा रहा है, ऐसा मत सोचना। इसीलिए समय सीमा के हिसाब से बैठक बंद करेंगे तो सब लोग सुनिश्चित करेंगे। उनको निर्णय क्या क्या लिया है वो निर्णय के बारे में पढ़कर सुनाना, वो जिम्मेदारी है हमारा जो अध्यक्ष, कोषाध्यक्ष और सचिव लोगों का। अगर उनको पढ़ना नहीं आता है तो हमारा जो मैनेजर है उनको बोल दीजिएगा पढ़ के बताने के लिए, लेकिन सारे निर्णय जो लिया गया उसको समझाना चाहिए सभी इसी लोगों को। और जो नेक्स्ट पॉइंट है, आ, मीटिंग का विवरण पढ़ने के बाद सभी सदस्य हस्ताक्षर करना चाहिए। बिना सुन के हस्ताक्षर नहीं करना चाहिए। हस्ताक्षर कुछ पन्ना में कुछ खाली जगह छोड़ के हस्ताक्षर कभी नहीं करना चाहिए। जैसे आपका लिखना खत्म होता है तुरंत यहाँ से आपका सिग्नेचर होना चाहिए, और यहाँ तक छोड़ दिया यहाँ से सिग्नेचर करेंगे तो वो गलत बात होता है। इसीलिए कभी ऐसा नहीं करना चाहिए। सबको पढ़ के सुनाओ, सुनने के बाद सब सदस्य हस्ताक्षर करना चाहिए। हाँ, और बैठक समाप्त करने से पहले अध्यक्ष को महत्वपूर्ण बिंदुओं का याद दिलाना चाहिए और अगली बैठक की तारीख के बारे में भी याद दिलाना चाहिए। जो समापन में अध्यक्ष जी है, जो मेन मुद्दे, मुख्य मुद्दे जो भी है वो फिर एक बार उन लोगों को दोहराना चाहिए, चार, तीन चार मिनट के लिए, पाँच मिनट के लिए। और और साथ ही अगले मीटिंग कब होता है, वो मीटिंग कहाँ होता है, कितने बजे शुरू होता है, उसके बारे में कुछ सदस्यों को बताना है तो उसका जानकारी यहीं पे प्रदान करना चाहिए अध्यक्ष जी। और अंत में अध्यक्ष को धन्यवाद प्रस्तुत के साथ बैठक बंद करनी चाहिए। अध्यक्ष जी का क्या करना चाहिए, तो बैठक बंद करने से पहले सबको धन्यवाद बताना चाहिए, स्टाफ को या इसी मेंबरों को, जो भी अतिथिगण रहता है सबको धन्यवाद कहते हुए अध्यक्ष जी बैठक को समाप्त करना चाहिए। ये है संकुल स्तरीय संगठन में एक आदर्श बैठक करने का तरीका है। अगर ये बैठक इसी इसी तरह होता है तो आपका संगठन मजबूत होगा, संगठन के ऊपर लोगों का एक अच्छा जो इम्प्रेशन रहेगा और लोगों में भी समूह के संगठन के ऊपर विश्वास बढ़ेगा। ठीक है दोस्तों, आप इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और अभी तक अगर आप सब्सक्राइब करेंगे नहीं करिए तो तुरंत आप सब्सक्राइब करिएगा। लगातार आपको CLF और मॉडल CLF और फाइनेंशियल इंक्लूजन आदि विषय के बारे में आपको वीडियोस मिलते रहेगा। Thank you very much, धन्यवाद।